Hey everyone, welcome back to my channel, concepts of civil engineering. My name is Anamika Gupta. आज की वीडियो में हम पढ़ेंगे spillways के types के बारे में, उसकी classification के बारे में, उसकी definition और इसकी uses के बारे में. चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं. देखे, spillways होते क्या हैं? तो कोई सा भी reservoir होता है, तो उसकी एक certain capacity होती ही, वाटर के store करके रखने की, लेकिन किसी condition में, अगर reservoir full हो जाता है, और उसके अंदर flood water enter करना स्टार्ट कर देता है, उस condition में जो क्या होता है, रिजर्वर का level होता है, वो बिल्कुल उपर तक आ जाता है, यानि कि उसके highest level तक पहुँच जाता है, जिसके वज़े से क्या होता है, डैम के अंदर overtopping होने की संभावनाय हो जाती है, तो उस चीज़ को avoid करने के लिए, उस चीज़ को counteract करने के लिए spillways बनाया जाते है, तो चलिए देखते हैं अब इसके types के होते हैं, इनको ब्रीफली देख लेते हैं कि इनके क्या के use होते हैं और इनकी जो structure होता है वो किस टाइब का होता है, पहला देख लेते हैं, drop spillway या फिरी overfall spillway भी इसको बोला जाता है, यह एक ऐसा structure होता है, जिसकी height बहुत कम होती है, इसका crest होता है वो narrow होता है जिसकी वज़े से water का flow होता है वो पास freely flow करता है water और less vertical होता है तो यह जो first image है उसमें आप देख सकते हैं कि जो इसकी neck है, जिसका crest है वो काफी narrow है जिसकी वज़े से water क्या करता है, freely fall करता है ठीक है लेकिन इसका disadvantages भी होता है कुछ इसके कि जो free overfall होते हैं उनको आप अगर आपका foundation weak or dam का तो आप वहाँ पे construct महीं कर सकते हो क्योंकि अगर आप यह free overfall वहाँ पे बनाएंगे तो क्या होगा जो वहाँ का foundation है यानि कि जो apron होता है stream bed के ऊपर ठीक है उसके अ disgracement होना स्टार्ट हो जाएगा जिसके वह जिससे क्या होगा यह सही से नहीं अपना काम कर पाएगा ठीक है इसलिए कई जगे पे यह free overfall नहीं बनाए जाते हैं जहां पर foundation जो होता है अब बात करते हैं august pillway जो होता है वह basically free overfall का एक modified version होता है ठीक है इसके अंदर भी water का जो movement होता है या फिर water का flow होता है वह बिल्कुल smoothly flow होता है ठीक है और यह जो august pillways होते हैं इनको basically कहां पे बनाया जाता है सबसे ज़्यादा या तो आपकी gravity dams पे बनाया जाते हैं सबसे ज़्यादा या फिर arch dam पे या पिर buttress dams जो होते हैं वहाँ पे इनको ज़्यादा बन सिफोन के बारे में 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 सिफोन के बारे मे या फिर कुछ amount में जो air है वो enter करती है ठीक है अब ये air क्या होती है दीरे-दीरे करके जैसे remove होती है तो air के remove होने के साथ साथ ही इसके अंदर जो water की capacity है यानि water का discharge है वो एक large discharge होता है ठीक है जिसके वह जैसे क्या होता है एक साथ हम कह सकते हैं कि बहुत सारा पानी इसके अ जिसे हम sink hall भी बोलते हैं ठीक है shaft spillway का एक end जो होता है वो तो crest से जोड़ा रहता है और जो उसका दूसरा end होता है वो shaft के through कोई सी भी जो downstream river है उसे connected रहता है जिससे क्या होता है जो water बहुत जादा amount में release करता है तो क्या होता है यह water बहुत जल्दी amount में बहुत जादा amount में क्या होता है रिलीज होता है बात करते हैं त्राफ spillways की यह जो spillways होते हैं इसके अंदर एक steep slope provide करवाई जाती है यानि कि जो structure होता है इसके अंदर एक आप देख सकते हैं काफी height होती है जो spillway होता है उसके height काफी जादा होती है जिसे हम बोलते है steep slow बोलते है यह वाले जो spillways होते हैं उनको आप अर्दरन डैम्स में या फिर ग्राविटी डैम्स दोन में ही provide करवाई जाता है यह cup provide करवाई जाते हैं जब जो valley होती है surplus energy of surplus water जो होता है उसको remove करने का काम करते हैं किस condition में अगर overflow नहीं provide करवाया जा रहा है तो अब बात करते हैं side channel spillways की यह side channel spillways जो होते है इसके अंदर क्या होता है जो crest होती है ठीक है वो discharge channel के बिल्कुल along होती है जिसके वज़े से हम यह कह सकते है जो dam होता है और जो spillway होते हैं वो एक दूसरे के क्या होते है along side होता है यह निकि approximately जो crest होती है वो इसके parallel होती है जब sufficient space नहीं available होता है इसके entrance के अंदर उस condition में हम क्या करवाते हैं side spillway channel प्रोवाइड करवाते हैं यह भी कह सकते है जहां पर free overfall वाला नहीं provide करवाते है इस condition में side channel प्रोवाइड करवाते है एक तो इसके दो फायदे होते हैं पहला तो क्या हो रहा है कि less space में इसका construction हो रहा है जब space कम है हमारे पास उस condition में हम इसको provide करवाएगे तो क्या होगा इसका जो crest है वो इसके parallel आजाएगा जिसके वज़ेसे क्या होगा जैसे ही dam का level है या फिर ezजवर का level है जैसे ही fill होगा वह तुरंद की तुरंद क्या हो जाएगा water क्या हो जाएगा release होना start हो जाएगा जिससे क्या होगा flood condition नहीं आएगी और डैम के अंदर overtopping भी नहीं होगी तो ये था हमारे side channel spillways ठीक है तो ये थे spillways के type अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे तो उसे like की ते share कीजिए और मेरे channel को subscribe कीजिए मिलते हैं आप से अपने अगले वीडियो में Till then take care, bye, thank you